हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके साथ हिमाचल के युवाओं को जो है कुछ संदेश देने यहाँ पर आया हूँ। आप सभी जो है आपको पता होगा कि पिछले एक डेढ़ साल से जो हम्म, हमीरपुर जो चयन आयोग था उसे भंग करके नया चयन आयोग अभी तक बन जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक वो नहीं बन पाया है और ना उसका कुछ अता पता नहीं है कि कौन एग्ज़ाम करेगा, किस प्रकार से करेगा। और आपको क्या लगता है कि क्या इस साल भी हमीरपुर जो राजकीय चयन आयोग बना है क्या वो स्टार्ट हो जाएगा? गवर्नमेंट जो है सभी युवाओं के साथ खेल रही है, अपना टाइम निकाल रही है और युवाओं का जो कीमती समय होता है लाइफ का वो एज बर्बाद कर रही है और पैसा भी बर्बाद कर रही है। तो मैं सभी युवाओं से यही कहना चाहूँगा कि आप सभी जो युवा है वो एकजुट हो जाएँ, नहीं तो सरकार जो है अपना टाइम इसी प्रकार से निकालती रहेगी और फिर नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी वो भी अपने नए रूल ले आएगी। तो इसीलिए मैं सभी युवाओं से यही आग्रह करता हूँ कि आप इकट्ठे होकर के एक बार शिमला ज़रूर आएँ। सभी युवा जो है अपने हक के लिए अब आगे बढ़ें। जिस प्रकार से ओल्ड पेंशन बहाली के लिए कर्मचारी इकट्ठे हुए थे, लाखों की तादाद में जो है कर्मचारी का कर्मचारियों ने जो है विधानसभा का घेराव किया था, उसी प्रकार से युवाओं को अब जो है इकट्ठे होकर के जो है घेराव करना होगा, तभी जो है चयन आयोग जल्दी ओपन हो सकता है, नहीं तो आपका ये साल भी बर्बाद होने वाला है, डेफिनेटली बर्बाद होने वाला है। तो जितने भी युवा जो है लाइब्रेरी में बैठे हुए हैं, चाहे घर में ये सोच रहे हैं कि कुछ होगा होगा, इस साल भी आपको पता है कि अभी ट्रायल बेस पे एग्ज़ाम होगा, फिर वो ट्रायल अगर गवर्नमेंट को ठीक लगेगा तो तब वो अपनाएगी, नहीं तो आपका पता है कि इस तरह से होते होते ये साल ख़त्म हो जाएगा और अगले साल भी आपको पता है कि किस प्रकार से ये एग्ज़ाम होंगे। तो मैं हिमाचल के युवाओं की कुछ मांगे लेकर यहाँ पर आ गया हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि सभी युवाओं की यही मांग होनी चाहिए कि राजकीय जो चयन आयोग है उसको जल्दी शुरू किया जाए ताकि नई भर्तियाँ आ सके। यानी कि हिमाचल में जब क्लास थ्री या फोर के लिए कोई कमीशन नहीं है तो आपको पता है कि भर्तियाँ कहाँ से होंगी। तो ये गवर्नमेंट की जो है सोची समझी साजिश हो सकती है ताकि युवाओं को रोज़गार ना देना पड़े। और दूसरा जो है pending रिजल्ट, पेंडिंग जो पोस्ट कोड्स हैं उनके सभी के रिजल्ट निकाले जाएं ताकि जिन्होंने मेहनत की है उनको जॉब मिल सके। यानी कि आपको सरकार को ये भी देखना चाहिए कि कुछ जिसमें लीकेज हुई है, आपको पता है कि सभी कैंडिडेट ने तो लीक पेपर लीक नहीं किया है, एक दो कैंडिडेट जो थे जिन्होंने पेपर लीक किया है उनको साइड में रख करके बाकी रिजल्ट निकाला जाए। तो आप ये आपकी डिमांड होनी चाहिए कि पेंडिंग जो रिज़ल्ट है वो सभी जल्दी से जल्दी निकाले जाएं। और जिन्होंने कैंडिडेट ने मेहनत की है, आप देख सकते हैं कि पाँच पाँच साल से पहले जो एग्ज़ाम हुआ था अभी तक उसका रिज़ल्ट नहीं आया है। तो आप देख सकते हैं कि बार बार जो है एक युवा जो है एग्ज़ाम नहीं दे सकता और बार बार वही सिचुएशन एक कैंडिडेट के साथ नहीं हो सकती। यानी कि कल कल उसका दिन अच्छा होगा, आज ज़रूरी नहीं है कि उसका दिन अच्छा हो। तो मैं यही सरकार से उम्मीद करता हूं कि सरकार ये जितने भी पेंडिंग रिजल्ट हैं उनको जल्दी बहाल करे। और तीसरी जो डिमांड होनी चाहिए कि नई भर्तियों की अधिसूचना जल्दी जारी की जाए ताकि युवाओं उनकी तैयारी कर सके।
यानी कि सरकार की, सरकार को जो है बहुत जल्दी जो है नई रिक्रूटमेंट निकालनी चाहिए ताकि कैंडिडेट को ये पता लगे कि उन्होंने कौन सा एग्ज़ाम फिल किया है, कब उसका एग्ज़ाम होगा और उनकी जो है तिथि निर्धारित की जाए ताकि युवा अच्छी तरह से जो है पढ़ाई कर सके। आपको पता है कि आपके सामने कोई भी एग्ज़ाम नहीं होने पर हम जो है ढंग से स्टडी नहीं कर पाते हैं। हम जब हमें पता ही नहीं है कि आगे कौन सा एग्ज़ाम होगा तो सरकार जल्दी से जल्दी नई भर्तियों को जारी करे और गेस्ट टीचर वन मित्र जैसी भर्तियों को बंद किया जाए। इससे जो आपको पता है कि ये जो है सरासर युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। अगर कोई कैंडिडेट इक्कीस साल की एज में या बाईस साल की एज में वन मित्र लगता है तो उसको पता है कि उसको रेगुलर तो नहीं किया जाएगा, वो अपना कीमती समय जो है यहाँ पर बर्बाद कर देगा और तीस चालीस तीस चालीस के बाद वो कुछ और कर भी नहीं सकता। तो इस प्रकार की जो पॉलिसियाँ हैं गेस्ट टीचर जैसी या वन मित्र जैसी, उनको बंद किया जाए और युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ ना किया जाए। और पांचवा जो है, जैसे जे ओ I T आठ सौ सत्रह, नौ सौ तीन, नौ सौ उनतालीस और नौ सौ अस्सी और नौ सौ बासठ जैसे पोस्ट कोड है जो लगभग चार साल से इसमें जो है कोर्ट में फंसे हुए थे, वहाँ से क्लियर होने के बाद अब सरकार के हाथ में जो है बात आ गई है। तो सरकार को चाहिए कि तुरंत प्रभाव से इनके रिजल्ट निकाले जाएं। आपको पता है कि एक एग्ज़ाम को क्रैक करने में कई साल, कई जो है कई साल लग जाते हैं, क्योंकि इसमें लीकेज जो है नामात्र किए तीन चार कैंडिडेट मिले हैं, वो हमीरपुर चयन आयोग के ही कर्मचारियों के जो रिश्तेदार है वही मिले हैं। बाकी आम कोई भी कैंडिडेट है जिसने पेपर नहीं खरीदा है। तो सरकार को चाहिए कि इस प्रकार के जो रिज़ल्ट है वो जल्दी डिक्लेयर करे ताकि युवा जिनकी एज हो चुकी है उन्हें जो है जॉब मिल सके। और आप सभी हिमाचल के युवाओं युवाओं को साथ हो जाओ। मैं सभी से उम्मीद करता हूँ कि हिमाचल के युवाओं आप सभी साथ हो जाओ, नहीं तो ये सरकारें आपकी ज़िंदगी और समय और पैसा दोनों बर्बाद कर देगी। और एक साल से ज़्यादा समय हो गया है, नया कमीशन नहीं बन पाया है, इसी रफ्तार से तो अगले एक साल और नहीं बन पाएगा। तो आप देख सकते हैं कि एक साल सरकार ने झूठ बोल बोल के आपको पहले बताया तीन मंथ में बना देंगे, फिर छः मंथ में बना देंगे, फिर नौ मंथ में, उसके बाद बारह मंथ, और इसके बाद अब एक साल से ज़्यादा टाइम हो चुका है, एक साल दो मंथ होने वाले हैं, अभी तक जो है कमीशन का कोई अता पता नहीं है। और यदि कमीशन नहीं बनता है तो आपको नई भर्तियाँ भी देखने को नहीं मिलेगी। जो भी भर्तियाँ निकल रही है वो बैच वाइज निकल रही है, वो भी वहाँ पर भी ज्वाइनिंग उन्होंने लटका के रखी है। तो आप देख सकते हैं कि सरकार की क्या मंशा है, किसी को जॉब देनी नहीं है और अपना जो है खर्चा बचाना चाहती है या कोई सरकार की और मंशा है। और सभी pending रिजल्ट के अभ्यर्थी एकजुट हो जाए। मैं सभी pending जो रिजल्ट के अभ्यर्थी है, मैं उनसे यही अपील करना चाहता हूं कि आप सभी जो है एकजुट हो जाएं, नहीं तो सरकार जो है जो pending जितने भी रिजल्ट है उनको कैंसिल करने के बारे के चक्कर में है। कुछ गलत करने वाले लोगों की वजह से जो है हज़ारों लोगों की ज़िंदगियां खराब होंगी। तो इसीलिए सभी जो pending रिजल्ट के अभ्यर्थी हैं, जिनके pending रिजल्ट आने हैं, वो एकजुट हो जाए वो एकजुट होकर के इकट्ठे हज़ारों की तादाद में शिमला पहुँचे, तभी सरकारों पर प्रेशर बनाया जा सकता है, नहीं तो ये जो है एग्ज़ाम कैंसिल की ओर जा रहे हैं। जागो युवा साथियों, अभी नहीं तो कभी नहीं। आज की वीडियो हमारी आप किस प्रकार की लगी, आप इस वीडियो को ज़रूर आगे शेयर कीजिए। जितने भी जो कैंडिडेट जो है लाइब्रेरियों में पढ़ रहे हैं उन तक ये वीडियो पहुँचाए। आप यदि कैंडिडेट जागेगा तभी कुछ हो पाएगा, नहीं तो आपकी सरकारें जो है आपका शोषण करती रहेंगी, आपका समय और पैसा दोनों बर्बाद करती रहेंगी। और आपको पता है कि एक एग्ज़ाम को क्लियर करने करने में चार से पाँच साल लग जाते हैं। और आपको पता है कि कई बार आप हमीरपुर पहुँचे होंगे और आपने टाइपिंग दी होगी और डॉक्यूमेंटेशन दी होगी, कितना खर्चा आपका आने जाने में हुआ होगा। तो आप सभी समझदार है, इसीलिए सभी जो कैंडिडेट युवा है वो एकजुट हो जाए, तभी सरकारों पर दबाव बनाया जा सकता है। धन्यवाद।